पृष्ठ संख्या एक सौ तिरानवे। अध्याय सोलह, कोश Ek Parichay. इस पाठ में आप पढ़ेंगे शब्दकोश, विश्वकोश, साहित्य कोश। अदृश्य की आड़ के पीछे छिपी हैं कुछ ऐसी सुरंगें जो अपने गुप्त रास्तों से शब्दों की जन्म कथा तक ले जाती हैं। राजेश जोशी, हिंदी कवि। कुछ पढ़ते समय जब किसी शब्द का अर्थ अथवा उसका संदर्भ आपके जहन में स्पष्ट नहीं होता, तब आप क्या करते हैं? ज़ाहिर है, आपके मन में फ़ौरन शब्दकोश का ध्यान आता होगा। चंद्रिका भी आपकी तरह परेशान हुई। आइए जानें कि उसकी समस्या कैसे हल हुई। पढ़ते पढ़ते चंद्रिका को ऐसा लगा जैसे स्वादिष्ट भोजन करते हुए दांतों के बीच अचानक एक कंकड़ी आ फंसी हो। सारा मज़ा किरकिरा हो रहा था। चंद्रिका गर्मी की छुट्टियों के दौरान घर में लेटी किसी और ही दुनिया की सैर कर रही थी, लेकिन अचानक वहाँ से वापस लौटना पड़ा। समस्या के समाधान के लिए वो लता दीदी के कमरे में भागी, लेकिन वो भी कहीं बाहर गई हुई थी। चंद्रिका के लिए अब कोई चारा नहीं था। जिस उपन्यास के काल्पनिक जगत का वो आनंद ले रही थी, अब उसे आगे पढ़ने की इच्छा नहीं हो रही थी। उपन्यास पढ़ते पढ़ते खाने में कंकड़ी की तरह एक शब्द अचानक बीच में आकर उसके आनंद में खलल डाल रहा था। शब्द का अर्थ चंद्रिका को पता नहीं था। बगैर अर्थ जाने वो आगे बढ़ना नहीं चाहती थी। मानो कोई ब्रेक लग गया हो। पृष्ठ संख्या एक सौ चौरानवे। शब्द था विदग्ध। यह शब्द उसका मुँह चिढ़ा रहा था और यह पराजय भाव चंद्रिका को स्वीकार्य नहीं था। लेटे लेटे वो इसी शब्द के बारे में सोचने लगी। सोचते सोचते उसे ऐसा लगा जैसे सामने खिड़की से कोई छाया सी अंदर आई और उसके सामने खड़ी हो गई। अरे, ये तो कोई परी है। चंद्रिका उसे देखकर चौंकी, थोड़ी घबराई भी, मगर तुरंत ही उसने स्वयं को संभाल लिया। साहस बटोर कर उसने परी से पूछा, तुम कौन हो और यहाँ किस लिए आई हो? मैं चंद्रिका हूँ, शब्दलोक से आई हूँ। मगर चंद्रिका तो मेरा नाम है। हाँ, मैंने ही तुम्हें अपना नाम उधार दिया है, घबराना मत। मैं इस बात की कोई फ़ीस या किराया नहीं लेती।
शब्द परी चंद्रिका हँसते हुए परिहास के स्वर में बोली, और हाँ, मैं तुम्हारी समस्या भी सुलझा सकती हूँ। विदग्ध भी मेरे लोक में ही रहता है। बहुत अच्छा लड़का है। मैं उससे तुम्हारी दोस्ती करा दूँगी। इसके बाद वो तुम्हें कभी परेशान नहीं करेगा। चंद्रिका ने शब्द परी से कहा, मगर तुम्हारे लोक के जो दूसरे निवासी हैं, वे तो मुझे परेशान करते रहेंगे। शब्द परी बोली, मैं तुम्हें अपने लोक के सारे रहस्य समझा दूँगी, फिर तुम्हें कोई कठिनाई नहीं होगी। मेरे लोक के समस्त निवासी तुम्हारे मित्र बन जाएँगे। चलो, मैं तुम्हें अपने लोक में ले चलती हूँ। मगर मैं चलूँगी कैसे? मेरे पास तो तुम्हारी तरह पंख है नहीं। चंद्रिका ने थोड़ा आश्चर्य प्रकट करते हुए कहा, चिंता मत करो, मैं तुम्हारे लिए फूलों का रथ लेकर आई हूँ। चलो चलते हैं। चंद्रिका अपनी हमनाम शब्द परी के साथ फूलों के रथ पर कुछ समय तक उड़ती रही। अब फूलों का रथ एक विशाल नगर के ऊपर था। चंद्रिका ने रथ से नीचे देखा। नगर की विशेषता यह थी कि इसमें एक अत्यंत प्रशस्त राजमार्ग था और सारे भवन इस राजमार्ग के एक ही तरफ़ पंक्तिबद्ध रूप में निर्मित थे। राजमार्ग के दूसरी तरफ़ कुछ भी नहीं था। हमारे लोक में नागरिकों को शब्द कहा जाता है। ये एक आदर्श लोकतंत्र है और यहाँ सभी शब्द समान हैं। कोई छोटा बड़ा नहीं, कहीं ऊंच नीच नहीं। यहाँ इतनी सुंदर व्यवस्था है कि किसी राजा या शासक की ज़रूरत भी नहीं होती। कौन सा शब्द इस राजमार्ग के किनारे कहाँ रहेगा, इस बात पर क्या कोई विवाद नहीं होता? चंद्रिका ने पूछा। शब्द परी बोली, हमने इसके लिए नियम निर्धारित कर रखे हैं। हर शब्द अनुशासन का पक्का है। बिना किसी बल प्रयोग के वो अपनी जगह खुद ले लेता है। जब किसी नए शब्द को यहाँ की नागरिकता मिलती है तो वो भी यहाँ के नियमों के आधार पर ही इस राजमार्ग के किनारे अपनी जगह ले लेता है। यहाँ के भवन भी ऐसे हैं कि वे थोड़ा-थोड़ा आगे खिसक कर नए शब्द को उसका सही स्थान अपने आप दे देते हैं।
चंद्रिका की अगली जिज्ञासा थी, नए शब्दों को आपके लोक की नागरिकता क्या आसानी से मिल जाती है? शब्द परी ने गर्व भाव से कहा, नागरिकता के लिए तो हज़ारों शब्द कोशिश करते हैं, मगर वो इतनी आसानी से नहीं मिलती। जब तक किसी शब्द और उसके अर्थ या अर्थों को तुम्हारे समाज की मान्यता नहीं मिल जाती, तब तक हम अपने लोक में उसे प्रवेश की भी अनुमति नहीं देते। नागरिकता तो दूर की बात है। हमारे लोक की नागरिकता एक बहुत बड़ा सम्मान है, जिसके लिए शब्दों को लंबे समय तक कोशिश करनी होती है। रथ नीचे उतरा और शब्दलोक के प्रवेश द्वार से होता हुआ राजमार्ग पर धीरे धीरे चलने लगा। पृष्ठ संख्या एक सौ पिचानवे। यहाँ इस पृष्ठ पर एक चित्र दिया गया है, जिसमें कुछ महत्वपूर्ण कोश दिखाए गए हैं, जैसे वृहत हिंदी कोश, हिंदी साहित्य कोश, लोक भारती मुहावरा कोश, हिंदी लोकोक्ति कोश इत्यादि। चंद्रिका ने पूछा, शब्द परी, तुम्हारे लोक की आबादी क्या होगी? अभी तो हमारे लोक की आबादी लगभग पाँच लाख है। जैसा कि मैंने तुम्हें बताया, हमारे लोक में नए शब्द भी जुड़ते रहते हैं। शब्द परी ने आगे कहा, जिस प्रकार तुम्हारी पृथ्वी पर नए नगरों को योजनाबद्ध ढंग से खंडों और उपखंडों में बांटा जाता है और फिर हर मकान को एक संख्या प्रदान करते हैं, उसी प्रकार हमारे लोक को भी पहले खंडों में बांटा गया है और फिर उस खंड में हर शब्द के भवन को हमारे नियम के अनुसार क्रमवार व्यवस्थित किया गया है। चंद्रिका का अगला सवाल था, यहाँ खंडों का नामकरण कैसे करते हैं? यहाँ खंडों के नाम वर्णमाला के अक्षरों पर रखे गए हैं, जैसे क खंड, च खंड, प खंड आदि। इन खंडों का क्रम भी वर्णमाला के अक्षरों के क्रम के ही अनुसार है। हाँ, दो महत्वपूर्ण अंतर हैं। वे क्या? पहला अंतर तो यह है कि हिंदी वर्णमाला अ से शुरू होती है, मगर इस लोक का पहला खंड अंग खंड है। इसके बाद अखंड, आ खंड, इ खंड इत्यादि वर्णमाला के क्रम से ही आते हैं। दूसरा अंतर क्या है? हिंदी वर्णमाला में संयुक्ताक्षर क्ष, त्र, ज्ञ, श्र वर्णमाला के अंत में आते हैं, लेकिन हमारे शब्दलोक में ये उन वर्णों के अंत्याक्षर के साथ आते हैं।
बात पूरी तरह से समझ में नहीं आई, चंद्रिका ने भोलेपन से कहा। सब समझ जाओगी, बस इस राजमार्ग पर मेरे साथ आगे चलो। फूलों का रथ अब राजमार्ग पर चलने लगा। एक ओर प्रकृति का अक्षत सौंदर्य था और दूसरी ओर शब्दों के भवन थे। पहला खंड अंग खंड था, फिर अखंड, आखंड, ई खंड, ई खंड आदि एक एक कर आने लगे। स्वर वर्णों से नामित आखिरी खंड औ खंड था। फिर व्यंजन वर्ण से नामित पहला खंड क खंड आ गया। पृष्ठ संख्या एक सौ छियानवे। शब्द परी बोली। अब व्यंजन वर्णों से नामित खंड शुरू हो रहे हैं। इन खंडों की एक खास बात यह है कि ये उपखंडों में विभाजित हैं। खंड के भीतर के उपखंडों को व्यंजन पर लगी मात्रा द्वारा नामित किया जाता है। चंद्रिका फिर बोल पड़ी, बात पूरी तरह समझ में नहीं आई। शब्द परी ने समझाया, हमें व्यंजनों में आवश्यकता अनुसार मात्राएँ भी लगानी होती हैं। इस बात को ध्यान में रखते हुए हमें व्यंजन नामित खंडों को मात्राओं के आधार पर उपखंडों में बांटना होता है। अब क खंड की ही बात लो। हम इसके सामने से अभी गुजर रहे हैं। देखो, पहला उपखंड क है। इस उपखंड में क से शुरू होने वाले शब्दों के भवन हैं। पहले कंग, फिर क उपखंड, का उपखंड इत्यादि एक एक कर आते जाएँगे। रथ आगे बढ़ रहा था। क खंड के विभिन्न उपखंड एक एक कर गुजरने लगे। कंग, क, का, की की, कु कु, के, कै और को उपखंडों से गुजरते हुए रथ कौ उपखंड तक पहुँच चुका था। तभी चंद्रिका के मन में एक सवाल उठा। मेरी हमनाम जी विभिन्न मात्राओं से नामित उपखंड तो नजर आए, मगर वे सारे शब्द इस लोक में कहाँ निवास करते हैं जहाँ दो व्यंजन मिलकर संयुक्ताक्षर बनाते हैं? अभी हम क खंड का नजारा देख रहे हैं, मगर क्यारी, क्रंदन, क्रीड़ा इत्यादि शब्द तो नजर ही नहीं आए। शब्द परी बोली, ये तुमने अच्छा सवाल उठाया। हमारे लोक में इसके भी निश्चित नियम हैं। अब क खंड की ही बात लो। कंग उपखंड से चलते चलते हम कौ उपखंड तक पहुँच चुके हैं। इसके बाद संयुक्ताक्षर का उपखंड शुरू होगा।
शब्द परी ने सच ही कहा था। कौ उपखंड के तुरंत बाद क उपखंड शुरू हो गया। क्या, क्यारी, क्यों जैसे शब्द आने लगे। शब्द परी बोल पड़ी। मैंने तुम्हें कुछ देर पहले बताया था कि क्ष, त्र, श्र जैसे वर्णों से शुरू होने वाले शब्द इन वर्णों के प्रथमाक्षर के साथ आते हैं। चंद्रिका ने याद करते हुए कहा, हां, और आपकी बात मेरी समझ में नहीं आई थी। शब्द परी समझाने की मुद्रा में बोली, देखो, अब क्ष का ही उदाहरण लो। यह क और श के योग से बना हुआ संयुक्ताक्षर है। इस संयुक्ताक्षर का पहला अक्षर यानी प्रथमाक्षर क है। अतः यह इसी उपखंड में आगे जाकर है। ध्यान देने योग्य बातें। पहला, शब्दकोश शब्दों का खजाना है। इसमें एक भाषा भाषी समुदाय में प्रयुक्त होने वाले शब्दों को संचित किया जाता है। दूसरा, शब्दकोश में शब्दों की व्युत्पत्ति, स्रोत, लिंग, शब्द रूप एवं विभिन्न संदर्भ परक अर्थों के बारे में जानकारी दी जाती है। तीसरा, हिंदी शब्दकोश में हिंदी वर्णमाला का अनुसरण किया जाता है, परंतु अंग से प्रारंभ होने वाले शब्द सबसे पहले दिए जाते हैं। चौथा, यद्यपि हिंदी वर्णमाला में कुछ संयुक्त व्यंजन सबसे अंत में आते हैं, परंतु शब्दकोश में उन्हें उस क्रम में रखा जाता है जिन व्यंजनों से मिलकर वे बने हैं, जैसे क धन क्ष मिलकर बना क्ष, ज ध ङ ज्ञ, त धन र मिलकर बना त्र, श धन र मिलकर बना श्र। पांचवा, स्वर रहित व्यंजन से प्रारंभ होने वाले शब्द उस व्यंजन में इस्तेमाल होने वाले सभी स्वरों के बाद में रखे जाते हैं, जैसे क्या शब्द कौस्तुभ के बाद ही आएगा। पृष्ठ संख्या एक सौ सत्तानवे। रथ की यात्रा जारी थी। चंद्रिका ने ध्यान दिया कि क प्रथमाक्षर से शुरू होने वाले शब्द एक एक कर सामने से गुजर रहे थे। क्रम वर्णमाला का ही था। हां, वे दो नियम भी लागू हो रहे थे जो शब्द परी ने शुरू में बताए थे। क और य से मिलकर बने संयुक्ताक्षरों से शुरू होने वाले शब्दों से आगे बढ़ते हुए दोनों क और र से बने संयुक्ताक्षर क्र से शुरू होने वाले शब्दों के भवन आए। क्रंदन और क्रंदित के बाद क्र का नंबर आया और क्रम, क्रमशः इत्यादि शब्दों के भवन आए। फिर क्रा, क्री इत्यादि से प्रारंभ होने वाले शब्दों के भवन आते गए। क्र के बाद क्ल एवं क्व से शुरू होने वाले शब्द आए। फिर शुरू हुआ क्ष से प्रारंभ होने वाले शब्दों के भवनों का सिलसिला।
ये इस लोक के नियमों के अनुसार ही था। चूँकि क्ष संयुक्ताक्षर क और श से मिलकर बना है, अतः इसे क और व से मिलकर बने क्व संयुक्ताक्षर से शुरू होने वाले शब्दों के बाद ही आना था। चंद्रिका खुश होकर बोली, अब बात मेरी समझ में आ गई। इसका अर्थ यह हुआ कि चूँकि त्र संयुक्ताक्षर त और र वर्णों से मिलकर बना है, अतः इससे शुरू होने वाले शब्दों के भवन त खंड में नियमानुसार निर्धारित स्थलों पर आएँगे। शब्द परी प्रशंसा भाव से मुस्कुराई। हाँ, बिल्कुल ठीक। ज्ञ संयुक्ताक्षर ज और य वर्णों के संयोग से बना है, अतः इससे प्रारंभ होने वाले शब्दों के भवन ज खंड में अपने निर्धारित स्थानों पर आएँगे। श्र संयुक्ताक्षर श और र वर्णों से मिलकर बना है, अतः इससे शुरू होने वाले शब्दों के निवास स्थल श खंड में होंगे। संदर्भ ग्रंथ। पहला, जिस प्रकार शब्दकोश में शब्दों के अर्थ दिए होते हैं, उसी प्रकार संदर्भ ग्रंथों में मानव द्वारा संचित ज्ञान को संक्षिप्त रूप में प्रस्तुत किया जाता है। दूसरा, संदर्भ ग्रंथ कई प्रकार के होते हैं। संदर्भ ग्रंथ का सबसे विशद रूप विश्व ज्ञान कोश है। इसमें मानव द्वारा संचित हर प्रकार की जानकारी और सूचना का संक्षिप्त संकलन होता है। तीसरा, संदर्भ ग्रंथों के अन्य महत्वपूर्ण प्रकार हैं साहित्य कोश और चरित्र कोश। साहित्य कोश में साहित्यिक विषयों से संबंधित जानकारियाँ संकलित होती हैं। चरित्र कोश में साहित्य, संस्कृति, विज्ञान आदि क्षेत्रों के महान व्यक्तियों के व्यक्तित्व और कृतित्व के बारे में जानकारी संकलित होती है। चौथा, संदर्भ ग्रंथ गागर में सागर के समान है। जब भी किसी विषय पर तुरंत जानकारी की आवश्यकता होती है, संदर्भ ग्रंथ हमारे काम आते हैं। पांचवा, संदर्भ ग्रंथों में जानकारियों का सिलसिलेवार संकलन शब्दकोश के नियमों के अनुसार ही होता है। रथ चलता जा रहा था। थोड़ी देर में च खंड आ गया। इस लोक के नियमों के हिसाब से पहले च उपखंड आया। चंद्रिका खुशी से चिल्ला पड़ी। शब्द परी बोली, लो, तुम्हारा उपखंड तो आ गया। तुम्हारा घर तो इसी उपखंड में होगा। बिल्कुल ठीक। थोड़ी ही देर में इस राजमार्ग के किनारे मेरा घर आने वाला है। च उपखंड में निवास करने वाले शब्दों के भवन एक एक कर आते जा रहे थे। पहले उन शब्दों के भवन थे जिनका दूसरा वर्ण क से शुरू होता था, यानी यहाँ भी नियम वही था जो पहले वर्ण के लिए था।
धीरे धीरे उन शब्दों के भवन आए जिनका दूसरा वर्ण द था। चंदन, चंदेल इत्यादि शब्दों के बाद द और र के संयुक्ताक्षर द्र का नंबर आया। इस क्रम का पहला शब्द चंद्र था। पृष्ठ एक सौ अट्ठानवे। फिर नियमानुसार इन शब्दों के भवन आए जिनका दूसरा वर्ण द्रा था। चंद्रा, चंद्रायण इत्यादि शब्दों के बाद द्री की बारी आते ही नियमानुसार पहले चंद्रिकांबुज और फिर चंद्रिका का भवन आ गया। भवन के बाहर चंद्रिका की पट्टिका को देखकर चंद्रिका का खुशी से उछलना स्वाभाविक था। रथ अब तेज़ी से दौड़ने लगा। थोड़ी ही देर में वह खंड आ गया। इस खंड के उपखंड एक एक कर गुजरने लगे। वी उपखंड के आते ही चंद्रिका का उतावलापन बढ़ने लगा। इस लोक के नियमों द्वारा निर्धारित क्रम के अनुसार थोड़ी देर में विदग्ध शब्द का भवन भी आ गया। शब्द परी ने रथ रोका। दोनों रथ से उतरकर भवन के दरवाजे पर पहुँचे। वहाँ विदग्ध की पट्टिका लगी थी। इस पट्टिका के नीचे संगमरमर की एक और बड़ी पट्टिका थी। जिज्ञासावश चंद्रिका पट्टिका के सामने रुक गई और लिखी इबारत को पढ़ने लगी। विदग्ध, वी, कोष्ठक में सन, नागर, निपुण, पंडित, रसिक, रसज्ञ, जला हुआ, जठराग्नि से पका हुआ, पचा हुआ, नष्ट, गला हुआ, जो जला या पचा ना हो, सुंदर, भद्रतापूर्ण, पुरलिंग, चतुर या धूर्त आदमी, रसिक, एक घास। शब्द परी बोली, इस लोक में हर भवन के बाहर यह संगमरमर की पट्टिका होती है, जिस पर शब्द का परिचय होता है। यह ज़रूरी है कि शब्द से मिलने और मित्रता करने के पहले तुम उसके बारे में पहले से ही जान लो। चंद्रिका ने कहा, शब्द परी, तुमने शब्द के अर्थ को लेकर तो मेरी समस्या सुलझा दी। मैं देख रही हूँ कि विदग्ध शब्द के कई अर्थ दिए हुए हैं। किसी लेखन में जहाँ जैसा संदर्भ होगा, वहाँ वैसा ही अर्थ लागू होगा। मगर एक बात समझ में नहीं आई। वो क्या? संगमरमर की पट्टिका पर कुछ संकेताक्षर भी लिखे हैं। उनके अर्थ क्या हैं? शब्द परी बोली। वी का अर्थ यह है कि विदग्ध एक विशेषण है।
पु से यह अभिप्राय है कि यह शब्द पुल्लिंग है। सन से यह मतलब निकलता है कि विदग्ध संस्कृत का शब्द है। चंद्रिका अब विदग्ध के बारे में पूरी तरह से जान चुकी थी और उससे मिलने के लिए उत्सुक हो रही थी। शब्द परी ने द्वार की घंटी बजाई। दरवाज़ा खुलने पर एक सुदर्शन व्यक्ति सामने दिखाई पड़ा। यही विदग्ध था। अपने मेहमानों का स्वागत करते हुए वो उन्हें घर के अंदर ले गया। विदग्ध, ये है पृथ्वी की मेरी हम नाम, चंद्रिका। तुमने इसे बहुत परेशान किया है। शब्द परी बोली। विदग्ध ने जवाब दिया, कोई बात नहीं, मैं इनसे माफ़ी माँगता हूँ, मगर इस बहाने इन्होंने हमारे लोक को तो देख लिया। चंद्रिका बोली, नहीं नहीं, कोई बात नहीं। सच कहूँ तो वो परेशानी ही वरदान साबित हुई। विदग्ध ने कहा, आगे आपको हमारे किसी भी साथी से कोई परेशानी नहीं होगी। फिर विदग्ध ने एक मोटी पुस्तक निकाली और चंद्रिका को देते हुए बोला, आप इसे मेरी तरफ़ से उपहार के रूप में रख लीजिए। ये इस लोक की निर्देशिका है, इसे शब्दकोश कहते हैं। चंद्रिका ने इस पुस्तक के पन्ने पलटे। प्रारंभ के दो पृष्ठों पर एक संकेत सूची थी। इसमें संगमरमर पट्टिका पर प्रयुक्त होने वाले संकेतों के अर्थ दिए गए थे, जैसे पु, पुलिंग, स्त्री, स्त्रीलिंग इत्यादि। पृष्ठ संख्या एक सौ निन्यानवे। संकेत सूची। संकेत है स्टार या एस्ट्रिक का। इसका अर्थ होगा पद्य में प्रयुक्त। शब्दकोश में धन का चिन्ह बताता है स्थानिक। यदि शब्दकोश में अ का चिन्ह बना हो तो वो अवयव की ओर इशारा कर रहा है। यदि कोष्ठक में अ हो तो इसका अर्थ है कि वो शब्द अरबी से आया है। इसी प्रकार अक्री अर्थात अकर्मक क्रिया। उदाहरण स्वरूप अप्र कोष्ठक में अर्थात अप्रचलित। अमर अमरबेल, वृंदावन लाल वर्मा। अल्प अल्पसूचक, लघु रूप सूचक। अहिल्या, वृंदावन लाल वर्मा। कोष्ठक में आ, आधुनिक। कोष्ठक में आयु, कोष्ठक में आवे, आयुर्वेद। कोष्ठक में ई इत्यादि। नहीं, कोष्ठक में ई या कोष्ठक में इब अर्थात इब्रानी। कोष्ठक में उ होना अर्थात उदाहरण।
उप अर्थात उपसर्ग। कोष्ठक में उपनी अर्थात उपनिषद। कवि या कौ अर्थात कविता कौमुदी। राम नरेश त्रिपाठी। कोष्ठक में का होना अर्थ होगा कानून। कोष्ठक में काम लिखा होना अर्थात कामंदकीय या कामशास्त्र। कोष्ठक में कौ लिखना अर्थात कौटिल्य। कोष्ठक में क्व अर्थात क्वचित। कोष्ठक में ग अर्थात गणित। कोष्ठक में गी अर्थात गीता। गीता, गीतावली, तुलसीकृत। गुलाब गुलाब राय कृत नवरस। ग्राम ग्राम गीत, राम नरेश त्रिपाठी। कोष्ठक में ग्रा, ग्राम्य। घन घन आनंद ग्रंथावली। चंदा, चंदायन। कोष्ठक में ची, चित्रकारी। छत्तीस, छत्तीसगढ़ी बोली। छत्र छत्र प्रकाश। कोष्ठक में ज, जर्मन। ज़िंदगी ज़िंदगी मुस्कुराई, कन्हैया लाल प्रभाकर। कोष्ठक में जय, जैन साहित्य। कोष्ठक में ज्या, ज्यामिति। कोष्ठक में ज्यो, ज्योतिष। कोष्ठक में तन, तंत्रशास्त्र। कोष्ठक में ती, तिब्बती। कोष्ठक में तिर, तिरस्कार सूचक। कोष्ठक में तु, तुर्की। दीनद, दीनदयाल गिरी। दे अर्थात देखिए। नागरी, नागरीदास। कोष्ठक में ना, नाटक। कोष्ठक में न्या, न्याय। प, पद्मावत, जायसी कृत। कोष्ठक में पह, पहलवी। कोष्ठक में पा, पाली। कोष्ठक में पाराशर सन, अर्थात पाराशर संहिता। पु, पुलिंग। कोष्ठक में पु, पुराण। कोष्ठक में पुर्त, पुर्तगाली। प्र, प्रत्यय। कोष्ठक में प्रा, प्राचीन। कोष्ठक में फा, अर्थात फारसी। कोष्ठक में फे, अर्थात फ्रेंच। कोष्ठक में बंग, अर्थात बंगाली। कोष्ठक में ब, बर्मी। कोष्ठक में बहु, कोष्ठक में बहुव, अर्थात बहुवचन। बी, बिहारी रत्नाकर। बी, बीसल देवरासो।
बुंदेल, बुंदेलखंडी बोली, कोष्ठक में ब्री, सन, अर्थात बृहत संहिता, कोष्ठक में बो, कोष्ठक में बोल, बोलचाल, कोष्ठक में बौ या बौद्ध, बौद्ध साहित्य, कोष्ठक में भाग, अर्थात भागवत, भाववि, भावविलास देवकृत, भू, भूषण ग्रंथावली, भूक्री, भूतकालिक क्रिया, कोष्ठक में मति, मतिराम, कोष्ठक में मनु, मनुस्मृति। पृष्ठ संख्या 200। इस पृष्ठ पर सबसे पहले शब्दकोश का एक चित्र दिया गया है। इसके बाद अ, आ इत्यादि हर खंड में निवास करने वाले शब्दों की सूची थी। इन शब्दों को इस पुस्तक में ठीक उसी प्रकार सजाया गया था जैसे राजमार्ग के किनारे भवनों को क्रमवार निर्मित किया गया था। वही वर्णमाला क्रम और वे ही दो महत्वपूर्ण नियम। लेकिन चंद्रिका ने एक बात और देखी। इस पुस्तक के हर पृष्ठ के शीर्ष पर दो शब्दों का जोड़ा दिया हुआ था, जैसे उत्तरण उत्थान, जड़ जन आदि। इसका उद्देश्य क्या है? चंद्रिका ने पूछा। विदग्ध बोला, ये हमारे साथियों की तलाश को आसान बनाता है। हर पृष्ठ के ऊपर दिए गए शब्द युग्म का पहला शब्द उस पृष्ठ का पहला शब्द होता है। दूसरा शब्द पृष्ठ के आखिरी शब्द को दर्शाता है। इस प्रकार पूरे पृष्ठ पर किसी शब्द को तलाशने की ज़रूरत नहीं होती। शब्द युग्म को देखकर ही पता चल जाता है कि इस पृष्ठ पर इच्छित शब्द का होना संभव है या नहीं। विदग्ध को चंद्रिका ने धन्यवाद दिया। फिर दोनों बाहर निकले। चलो मैं तुम्हें वापस छोड़ दूँ, शब्द परी ने कहा। फूलों का रथ एक बार फिर हवा में उड़ रहा था। वापसी यात्रा के दौरान चंद्रिका ने देखा कि रथ किसी और लोक के ऊपर से गुजर रहा है। ये कौन सा लोक है? जैसे हमारा शब्दलोक है, वैसे ही इस लोक को विश्व ज्ञान लोक कहते हैं। हाँ, यहाँ भी वैसा ही राजमार्ग है और वैसे ही मार्ग के एक तरफ़ भवन बने हुए हैं। चंद्रिका ने कहा। शब्द परी बोली, विश्व ज्ञान लोक में भी भवनों को उसी प्रकार क्रमवार व्यवस्थित किया गया है, जिस प्रकार हमारे शब्द लोक में। अंतर यह है कि हमारे यहाँ शब्द निवास करते हैं और इस लोक में जानकारियों का निवास है। पृष्ठ संख्या 201 क्या मतलब? मतलब ये कि तुम्हें मानव ज्ञान से संबंधित जो भी सूचना या जानकारी चाहिए, वो इस लोक के निवासियों से मिल जाएगी।
शब्द परी आगे बोली, इस लोक की निर्देशिका विश्व ज्ञान कोश के नाम से जानी जाती है। चंद्रिका ये जानकर बड़ी खुश हुई। अब जब उसे किसी विषय पर संक्षिप्त जानकारी की ज़रूरत होगी तो उसे ज़्यादा भटकना नहीं पड़ेगा। एक ही स्थान पर उसे हर विषय की संक्षिप्त जानकारी मिल जाएगी। रथ अब किसी अन्य लोक के ऊपर से उड़ रहा था। शब्द परी बोली, यह चरित्र लोक है। यहाँ भी जानकारियाँ ही निवास करती हैं। अंतर यह है कि ये जानकारियाँ विचारकों, साहित्यकारों, वैज्ञानिकों आदि के संक्षिप्त परिचय और उपलब्धियों तक ही सीमित रहती हैं। जानकारियों को क्रमवार रूप से व्यवस्थित करने का नियम हमारी तरह ही है। यानी जब भी मुझे किसी भी क्षेत्र के महान व्यक्ति के बारे में जानना होगा तो मेरी मदद इस लोक के निवासी करेंगे। हाँ चंद्रिका, ये भी जान लो कि यहाँ निर्देशिका को व्यक्ति कोश या चरित्र कोश कहते हैं। थोड़ी देर में एक और लोक आया। शब्द परी ने बताया कि यह साहित्य लोक है। यहाँ साहित्य से संबंधित विषयों की जानकारियाँ निवास करती हैं। इस लोक की निर्देशिका साहित्य कोश कही जाती है। मैं समझती हूँ जानकारियों के क्रमबद्ध प्रस्तुतिकरण का नियम इस लोक में भी वही होगा। हाँ चंद्रिका, बिल्कुल ठीक। शब्द परी बोली, रथ अब पृथ्वी के निकट पहुँच रहा था। थोड़ी देर में चंद्रिका का घर आ गया। चंद्रिका को वापस छोड़ने के बाद शब्द परी फिर छाया में बदल गई और धीरे धीरे विलीन हो गई। चंद्रिका की अचानक आँख खुली। तो क्या सब कुछ सपना था? मगर सामने तो वही पुस्तक रखी थी। अगर सब कुछ सपना था तो वो पुस्तक आई कहाँ से? इसका रहस्य भी खुल गया। लता दीदी कमरे में आई। तुम्हारे जन्मदिन पर मैंने तुम्हें उपहार देने का वायदा किया था। तुम्हारा उपहार सामने है। पढ़ने में तुम्हारी अभिरुचि को देखते हुए मैंने सोचा कि तुम्हारे लिए शब्दकोश से बेहतर कोई उपहार नहीं हो सकता। धन्यवाद दीदी, तुमने मेरे दिल की आवाज़ सुन ली। फिर वो लता दीदी से लिपट गई। पृष्ठ संख्या 202 अभ्यास। पाठ से संवाद। पहला, नीचे दिए गए कथनों को पूरा कीजिए। क, शब्दकोश न केवल शब्दों के अर्थ बताता है, बल्कि ख, शब्दकोश में शब्दों का क्रम। ग, शब्दकोश का सबसे बड़ा लाभ यह है कि दूसरा, नीचे दिए गए शब्दों को शब्दकोशीय क्रम में लिखिए। परीक्षण, परिक्रमण, परिक्रम, विश्वामित्र, हिमाश्रया, हृदयंगम, ग्वालिन, घंटा, योगांत, घटक, घट, इच्छित, इक्षु, अंतः, अंकपित, आवृष्टि, उदाहन, उद्योग, जिज्ञासु।